इद 2020 पर आ रहे है सलमान खान बहुत बड़ी फिल्म को लेकर खुद सलमान खान ने किया एनाउंस हर वेंट्स आप देख रहे हैं FHR News हर रोज सलमान खान की अपकमिंग फिल्म को लेकर चर्चे होते रहते हैं जैजब से सलमान खान ने एनाउंस किया है कि वो संजरिला बंसाली की इंशाला फिल्म नहीं करने वाले तब से सोचल मीडिया पर हडबड मची हुई है कि आखिर सलमान खान इद 2020 पर कौन सी फिल्म करने वाले है बताते कि अभी तक राधे, वन टेर टू, कीक टू, वेतरन की रिमेर्ट जैसी कई सारे फिल्मों का नाम सामने आ चुका है लेकिन ये सारी अफ़ाये थी क्योंकि जब तलक सलमान खान खुद किसी फिल्म का अनाउंस ना कर दे तब तलक कुछ कंफर्म नहीं किया जा सकता लेकिन हाली में सलमान खान ने इद 2020 पर आने वाली फिल्मों पर बड़ा बयान दिया है जह सलमान खान ने कहा कि में इद 2020 पर जरूर आऊंगा और वो फिल्मों जल्द ही शुरू होने वाली है जे और आगे सलमान खान ने कहा कि यह फिल्मों को डायरेक्षिन देने वाल है प्रभुदेवा सलमान खान ने कहा कि में और प्रभुदेवा दोनों एक बार फिर से इत 2020 पर एक साथ आ रहे हैं लेकिन बता दू कि अभी तक फिल्म का नाम कंफर्म नहीं हुआ जब तलक सलमान खान ये फिल्मों का नाम कंफर्म न कर दे बता दे कि ये फिल्मों का नाम जल्दी सलमान खान कंफर्म करने वाले है लेकिन इससे पहले में सलमान खान और प्रभुदेवा की जोड़ी दबंगत्री फिल्मों में भी देखने को मिलेगी क्योंकि दबंग दी फिल्मों को भी direction प्रभुदेवा ने ही दिया है और इससे पहले भी सल्मान खान और प्रभुदेवा वांटेड फिल्मों में एक साथ काम कर चुके है और वांटेड फिल्मों सल्मान खान की कितनी बड़ी हीट रही है वो हमें आपको बताने की जरूरत नहीं क्योंकि वांटेड के डायलोग सल्मान खान की स्टाइल हर किसी ने बहुत ही पसंद किया था और एक बार ऐसा ही जादू बॉक्स आफिस पर चाहने वाला है पहले दबंग फ्री में और इसके बाद इच दोजार बीस पर तो वेंट्स आप क्या कहेंगे इस न्यूज को लेकर वहां में कमेंड करें ये निस पसंद आये तो उसे लाइक करें आगे कि हमने अपडेट के लिए एक वेस्टा न्यूज को जरू सब्सक्राइब करें जरू से जरू साथ जरू सब्सक्राइब करें